वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ दिल से गुजारिश है, सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आप और हम इसी तरह से रोज मिलते रहे और न्यू न्यू रेसिपी बनाते रहे। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अस्सलाम हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। मेरा नाम है जरीन खान, मेरे चैनल जेड की यूनिक कुकिंग में मैं आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ। हाजिर हूँ मैं आज फिर से एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाएँगे सिंपल रेसिपी। जब हमारा मन कुछ बनाने का नहीं होता है तो इसलिए ये रेसिपी हम बहुत जल्दी बना सकते हैं और बहुत ही इजीली बन जाती है। यहाँ पर आज हम बनाएँगे मटर आलू पुलाव, या फिर आप आलू मटर पुलाव भी कह सकते हो। ये बहुत ही कम चीजों में बन जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। यहाँ पर हम पुलाव बना रहे हैं, उसके लिए हमें चाहिए होंगे राइस यानी चावल। यहाँ पर मैंने एक कप राइस ली हूँ, आप कोई भी राइस ले लीजिए। यहाँ पर मैंने देखिए ये बासमती जो चावल होते हैं लॉन्ग वाले, मैंने वो ली हूँ। यहाँ पर मैंने हरी मिर्ची ली हूँ, ये तीन ली हूँ मैंने, तीखी वाली मिर्ची है। और यहाँ पर मैंने दो मिर्ची जो ली हूँ, ये बड़ी जो मिर्ची होती फीकी वाली, मैंने इसके दो पीस कर ली हूँ। ये मैंने ली हूँ दो मिर्ची को। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज की प्याज को इस तरीके से बारीक बारीक स्लाइस करके ली हूँ। यहाँ पर मैंने चार टेबल स्पून दही ली हूँ, दही हमारा फीका वाला है। यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून भर के अदरक और लहसुन का पेस्ट ली हूँ। एक बड़ा मेरे पास आलू था, मैंने इसे छील कर इस तरीके से बड़े बड़े पीसेस में कट कर ली हूँ। यहाँ पर मैंने कुछ मसाले ली हूँ। मसालों में मैंने सफेद जीरा ली हूँ एक टीस्पून, हाफ टी स्पून मैंने काला जीरा यानी शाही जीरा ली हूँ, एक बे लीव यानी तेजपत्ता ली हूँ। यहाँ पर मैंने एक स्टार फूल ली हूँ, ये देख सकते हो आप, बादियान का फूल भी कहते हैं। यहाँ पर तीन लौंग ली हूँ, एक दालचीनी का पीस ली हूँ, पाँच से छह काली मिरी ली हूँ, चार हरी इलायची ली हूँ और एक बड़ी इलायची ली हूँ। यहाँ पर मटर आलू पुलाव बनाए तो मटर तो जरूरी है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक कप मटर ली हूँ। एक कप से थोड़ा कम है, आप चाहे तो मटर ज्यादा भी डाल सकते हैं और कम भी, आप आलू मटर अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हो। अब हम इसे बनाते हैं। यहाँ पर हमने एक बड़ा सा बर्तन गैस पर रखे, इसमें हम ऑयल डालेंगे। ऑयल हम यहाँ पे तीन टेबल स्पून के आसपास डालेंगे। अब हम इसमें जो हमने गरम मसाले लिए ये डालेंगे। ये बड़ी इलायची, काली मिरी, हरी इलायची को हम थोड़ा सा क्रश करके इस तरीके से फोड़ के डालेंगे। दालचीनी, लौंग, स्टार फूल, तेजपत्ता, इन सभी चीजों को हम इसमें डालेंगे और एक मिनट के आसपास हम इसे भून लेंगे। इसका सभी फ्लेवर जब ऑयल में आ जाएगा तब हम इसमें दूसरी और चीजें डालेंगे। ये देखिए ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और अच्छे से हमारी जो चीजें अच्छे से भून रही है। अब जो सफेद जीरा और काला जीरा हमने लिए थे वो भी इसमें डाल देंगे। यहाँ पर मैंने सभी डाल दी हूँ। अब हम जो आलू है वो इसमें डालेंगे।
यहाँ पर आलू हमने डाल दिए। यहाँ पर मैं नमक भी डाल रही हूँ। नमक हम सिर्फ़ आलू के हिसाब से भी डाल रहे हैं और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ पर जो प्याज लिए थे हमने, वो भी इसी के साथ भून लेंगे हम। यहाँ पर प्याज भी मैंने डाल दी हूँ। अब हम प्याज को भी अच्छे से भून लेंगे। हमें इसमें मसालों को लाल नहीं करना है। हमें इसमें पुलाव का जो कलर व्हाइट होता है वही अच्छा लगता है, इसलिए हमें यहाँ पे ज़्यादा प्याज वगैरह को गोल्डन नहीं होने देना है। हल्का हल्का सॉफ्ट हो गई, बस हमें इतनी ही चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हो प्याज हमारी अच्छे से पिंक हो चुकी है, सॉफ्ट हो चुकी है, हमारे आलू अच्छे से गल चुके हैं। हमें इसे पूरा नहीं गलाना है। अब इस पॉइंट पे हम अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो डालेंगे। यहाँ पर अदरक लहसुन भी हमारा भुन चुका है। अब हम जो हरी मिर्ची लिए थे तीखी वाली, वो इसमें ऐड करेंगे। इसे हम सिर्फ़ इस तरीके से तोड़कर डालेंगे, इस तरीके से। इसे भी हम हल्का सा भून लेंगे। यहाँ पर मैं जो दही है वो डालूँगी। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप यहाँ पे नींबू का रस डाल सकते हो। दही को हम दही को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आलू के साथ थोड़ा सा पका लेंगे। हमने आलू को इसलिए पहले थोड़ा सा पकने दिए थे, फ्राई किए थे, क्योंकि जब हम दही डालते हैं तो आलू जब दही के साथ मिलते हैं तो जो आलू है वो दही, जो दही हम आलू के साथ डालते हैं तो दही की वजह से आलू जो है वो थोड़े से कुक होने में प्रॉब्लम देते हैं या फिर टाइम ज़्यादा लेते हैं, इसलिए कुकिंग प्रोसेस जो है आलू का वो थोड़ा सा रोक देते हैं दही, इसलिए हमने उसे पहले ही थोड़ा सा भून लिए थे। अब हम दही के साथ इसे और अच्छे से भूनेंगे और दही का जो पानी इसे भी हम सुखा लेंगे। यहाँ पर दही हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब जो हमने बटाने लिए थे, यहाँ पर मैंने फ्रोजन बटाने का यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो ये हाफ़ गले हुए होते, इसलिए मैं इसे अब डाल रही हूँ। अगर आप फ्रेश जो बटाने होते हैं वो ले रहे हो तो आप इसे आलू के साथ ही डाल दीजिए और आलू के साथ भून लीजिए। यहाँ पर मैंने बटाने भी डाल दी हूँ। अब जो हमने हरी मिर्ची ये रखी हुई थी फीकी वाली, ये भी हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक मिनट तक इसे अच्छे से भून लेंगे। चावल जो हमारे वो भी धोकर मैंने रख दी थी, वो भी दस मिनट हो चुके हैं भीगने के लिए। यहाँ पर अब हम इसे एक मिनट अच्छे से भून लेंगे सभी चीजों के साथ। यहाँ पर आलू और मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है। अब हम यहाँ पे पानी डालेंगे। चावल हमने एक कप लिए तो यहाँ पे पानी हम दो कप यूज़ करेंगे। अगर आपके जो राइस है वो नए हैं तो उसके लिए आप यहाँ पे डेढ़ कप ही पानी का यूज़ कीजिए। और जब पानी और जब आपके राइस कुक हो जाएँगे, आपको वो लगता है कि आपको पानी की ज़रूरत है इसमें तो आप थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा पानी हो जाता है तो हम उसे निकाल नहीं सकते, इसलिए आप पहले ही थोड़ा कम डालिए। अगर आप पहली बार वगैरह बना रहे हो, कुकिंग सीख रहे हो आप तो इस तरीके से कीजिए। मैं यहाँ पर दो कप पानी डालूँगी। हम इसमें नमक डालेंगे। पहले हमने नमक डाले थे तो सिर्फ़ बटाटे के लिए, यानी जो आलू हमने तल रहे थे उसके लिए डाले थे। अब हम यहाँ पे डेढ़ टीस्पून नमक डालेंगे पानी और राइस के हिसाब से। अगर आपको नमक कम या ज़्यादा करना है तो आप अपने हिसाब से कर सकते हो। अब हम इसे एक बॉईल आने देंगे, फिर हम राइस इसमें डालेंगे। यहाँ पर बॉईल आ चुका है। अब हम अब हम राइस ऐड करेंगे। यहाँ पर अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे ढक कर पकने देंगे। जब तक ये चावल का पानी सूखता नहीं है, तब तक हम इसे फास्ट आँच पर पकने देंगे। ये देखिए, पानी अच्छे से सूख चुका है। अब हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे इस तरह से। कलर देख सकते हो आप कितना अच्छा है माशाल्लाह से। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर अगर आप चाहे तो ऐसे भी रख सकते हो, या फिर अगर आपको कलर डालना है तो आप यहाँ पे कलर डाल सकते हो। मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑरेंज कलर डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं, सिर्फ़ थोड़ा सा पिंच इतना। यहाँ पर मैं सूखा वाला जो होता है पाउडर कलर हमारे पास, वही डाल रही हूँ। ये देखिए, बस इतना ही डालूँगी, ये अपने आप फैल जाता है। ये देखिए, बस। अब हम इसे ढककर दम दम पर रखेंगे, गैस की फ्लेम को एकदम लो पर रखेंगे और इसे दम लगाएँगे सात से आठ मिनट के लिए। फिर मैं आपको बताऊँ ये देखिए, हमारा जो पुलाव है कितने अच्छे से रेडी हो चुका है, चावल अच्छे से पक चुके हैं। अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच डालडा घी ली हूँ, इसे हमें इस पर इस तरीके से डालना है सब तरफ़ से। पुलाव में डालडा घी का फ्लेवर जो होता है बहुत अच्छा आता है। इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा सभी तरफ़ डाल देंगे। गैस की फ्लेम को अब मैं बंद करूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। यहाँ पर हमारा पुलाव बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है। चावल भी आपको दिखाती हुई देखिए, बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं, ये देखिए। अब हम इसे डिश आउट करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हमारा जो पुलाव बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो कितना अच्छा माशाल्लाह कलर आया है और खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही माशाल्लाह से। टेस्ट में भी बहुत टेस्टी बना है और यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो राइस है मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए बिल्कुल खिले खिले, टूटे भी नहीं, ये देख सकते हो आप कितने अच्छे से पके। ये देखिए कितना अच्छा कलर भी आया है। आप इसी तरीके से एक बार ज़रूर बनाइए। जब भी आपके घर में कुछ ना हो वेजिटेबल वगैरह कुछ बनाने का मन नहीं कर रहा आपका तो सिंपल ये आलू मटर का पुलाव भी आप बना दीजिए। घर में सभी को बहुत अच्छा लगेगा। आप इसके साथ अचार, रायता वगैरह कुछ भी सर्व कर सकते हो। या फिर मैंने इसके पहले भी आपको सोयाबीन पुलाव की एक रेसिपी दी थी, जिसके अंदर मैंने एक चटनी बताई थी जो कि पुलाव के साथ बहुत बेस्ट जाती है। अगर आप चाहे तो वो चटनी भी इसके साथ बना सकते हो। अगर आपने मेरी वो रेसिपी नहीं देखी होगी तो मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी।
और आप वहाँ पर जाके देख सकते हो। या ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो दिल से गुजारिश करती हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी रेसिपी आपको सबसे पहले देखने को मिले। चलती हूँ तब तक के लिए अपना, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, मुझे और मेरी फैमिली को दुआ में ज़रूर याद रखिए। मिलूँगी बहुत जल्द एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज।